किसान भाइयों, ये मेसी का डायनाट्रेक सीरीज का tractor है। अब ये ऑलराउंडर के साथ साथ स्मार्ट भी हो गया है। व्हील बेस तक को बड़ा और छोटा कर सकते हो। जब खेत पर चलाना है तो छोटा कर लो और ट्रॉली पर चलाना है तो बड़ा। को एक रिमोट मिल जाता है कार जैसा। ऐसा कोई काम नहीं है जो छियालीस एचपी के बस का हो और ये ना कर पाए। नमस्कार किसान भाइयों, मैं हूं आपका दोस्त rohit yadav और मैं फिर से एक बार आपका स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel tractor TV one पर। और आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं मेसी के new model allrounder smart tractor dynasmart 246 के टू व्हील ड्राइव वेरिएंट की। किसान भाइयों, ये मेसी का डायनाट्रेक सीरीज का tractor है। मेसी इसे ऑलराउंडर बोलती है। अब ये ऑलराउंडर के साथ साथ स्मार्ट भी हो गया है, क्योंकि मेसी ने अपने डायनाट्रेक सीरीज को स्मार्ट सीरीज के साथ भी ले आई है। मेसी अपने डायनाट्रेक सीरीज को ऑलराउंडर बोलती है। पता है क्यों? इस tractor में आपको सब कुछ मिलता है, सब कुछ आपको चाहिए क्या बस बोलो और मिल जाएगा। और तो और आप इस सीरीज में व्हील बेस तक को बड़ा और छोटा कर सकते हो। जब खेत पर चलाना है तो छोटा कर लो और ट्रॉली पर चलाना है तो बड़ा। अब आप बोलोगे कि इसकी क्या जरूरत है? इसकी जरूरत आपको उसी कंडीशन में पड़ती है जब आपको ट्रॉली पर ज्यादा चलाना होता है, जैसे रेत या मिट्टी की खदानों में, वहाँ बड़े व्हील बेस की जरूरत ज्यादा पड़ती है। और दूसरी तरफ खेतों में वहाँ पर छोटा व्हील बेस चाहिए होता है ताकि tractor आसानी से घूम जाए। भाड़ा या किराए पर चलाने वालों की मुश्किलें हल कर दी है मेसी ने अपने डायनाट्रेक सीरीज से। और किसान भाइयों, डायनाट्रेक सीरीज अब स्मार्ट भी हो गया है। इसमें अब आपको मेसी का प्रीमियम लुक मिल जाता है क्वाड्रा लाइट के साथ। और tractor को सिक्योर रखने के लिए इसमें आपको एक रिमोट मिल जाता है कार जैसा। उस रिमोट से आप tractor को लॉक कर दोगे तो tractor स्टार्ट नहीं होगा जब तक रिमोट से अनलॉक ना कर दो। स्मार्ट सीरीज में आपको ऐसे स्मार्ट और प्रीमियम फीचर्स मिल जाते हैं। तो चलिए बात करते हैं इस tractor की और देखते हैं कि क्या कुछ खास और नया मिलता है इस स्मार्ट tractor में आपको मेसी की तरफ से। और किसान भाई, इस वीडियो के लास्ट में tractor tv 1 से एक स्कोर या नंबर मिलेगा जिससे आपको ये समझने में काफी मदद मिलेगी कि ये tractor पीटीओ पावर, टॉर्क और लिफ्टिंग कैपेसिटी के मामले में अपनी कैटेगरी में कितना बेहतर है। इसलिए वीडियो को पूरा देखें आखिर तक और जाने कितना स्कोर मिला है massey ferguson dynasmart 246 को tractor tv 1 से। किसान भाइयों, यह है मेसी का न्यू छियालीस एचपी कैटेगरी का tractor. इस tractor में आपको पुराने भरोसेमंद छियालीस एचपी के इंजन के साथ नई लिफ्ट, 24 गियर वाला नया gearbox, quadra PTO, dual diaphragm type clutch plate, heavy brakes, smart look के साथ मिलते हैं। क्योंकि ऐसा कोई काम नहीं है जो छियालीस एचपी के बस का हो और ये ना कर पाए। सब कुछ दे दिया है मेसी ने इस tractor में। जिन चीज़ों की ज़रूरत एक छियालीस एचपी के tractor से आपको पड़ सकती है। भारत का पहला tractor ये है जिसका व्हील बेस आप बड़ा या छोटा कर सकते हो अपनी ज़रूरत के हिसाब से घर पर ही। बाकी की इन सब चीज़ों की बात अपन आगे करेंगे विस्तार से इस वीडियो में कि किस चीज़ की ज़रूरत कहाँ पर पड़ती है। तो चलिए बात करते हैं इस tractor के लुक्स, फीचर्स और कंफर्ट की और देखते हैं कि क्या कुछ खास और नया मिल जाता है इस tractor में आपको मेसी की तरफ से। तो सबसे पहले बात करते हैं इस tractor के लुक्स की। तो किसान भाई, इस tractor में आपको मिलती है मेसी की fourth generation aerodynamic type European design में single piece front opening hood profile with premium metallic red colour with quadra headlight के साथ आपको बोल्ड एंड हैवी लुक्स देखने को मिलते हैं इस tractor में आपको, बगैर किसी फालतू के ग्राफिक्स के साथ। बाकी लुक्स वगैरह पर मेरा कोई ज़्यादा कमेंट करना बनता तो नहीं है, क्योंकि देखना दिखाना ये सब आपकी अपनी निजी राय पर निर्भर करता है कि आपको tractor का क्या और कैसा लुक पसंद आता है। बाकी मेरी निजी राय की बात करूँ तो मुझे इस tractor के लुक काफ़ी पसंद है। हालांकि मुझे ज़्यादा round style type hood profile पसंद कम ही आती है, लेकिन ये वाली काफ़ी पसंद है मुझे देखने में, क्योंकि इसमें बोल्डनेस मिलती है अच्छी खासी। ये मेरी निजी राय है। तो चलिए बात करते हैं इस tractor के कंफर्ट और फीचर्स की।
इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर की बात करें तो इस tractor में आपको वही इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर मिलता है स्मार्ट सीरीज में। फर्स्ट जनरेशन वाला कोई परिवर्तन नहीं है, बेसिक सा बगैर शोशा वाला, जिसमें आपको आरपीएम, टेम्परेचर, फ्यूल, बैटरी और इंजन ऑयल प्रेशर आपको एनालॉग टाइप मीटर में देखने को मिल जाता है। और वही आवर्स बताने के लिए एक छोटी सी digital black and white numeric screen दी हुई है। बाकी इसका डैशबोर्ड कंसोल भी काफ़ी ठीक लगता है देखने में, मॉडर्न टाइप दिखता है, अच्छा फील होता है देखने में। और किसान भाइयों, इस tractor में आपको एक कार जैसा रिमोट मिल जाता है, जिससे आप इस tractor को लॉक कर दोगे तो फिर tractor किसी भी चाबी से स्टार्ट नहीं होगा, क्योंकि आपको तो पता ही है कि tractor किसी भी चाबी से स्टार्ट हो जाता है, कोई लॉक पैटर्न तो होता नहीं है उसके अंदर, इसलिए उससे लॉक कर दोगे तो आपके tractor की सेफ्टी और बढ़ जाएगी। चलिए अब बात करते हैं इस tractor के स्टीयरिंग की। तो किसान भाइयों, यह है open centre hydrostatic single acting के साथ आने वाला manually operated by steering control wheel वाला पावर स्टीयरिंग सिस्टम। सीट और कंफर्ट की बात करें तो किसान भाइयों, इस tractor में आपको मिलती है two way adjustable normal seat with two helical coil spring suspension और साथ में hydraulic shock absorber damping control के लिए। और इस tractor में आपको सेमी फ्लैट प्लेटफॉर्म मिल जाता है, push type brake and clutch pedal और साइड शिफ्ट गियर लीवर के साथ। तो चलिए बात करते हैं इस tractor के इंजन की और देखते हैं कि क्या कुछ खास और नया दिया है इस tractor में मैसी ने। तो किसान भाइयों, इस tractor में आपको मिलता है सिम्सन का सत्ताईस सौ सीसी का वर्टिकल इनलाइन तीन cylinder four stroke liquid cooled naturally aspirated direct injection diesel engine, जिसमें फ्यूल जाता है इनलाइन फ्यूल इंजेक्शन पंप से और हवा के लिए dry type dual element air filter लगा हुआ है। और वहीं इस इंजन को ठंडा बनाए रखने के लिए फोर सर्कुलेशन ऑफ कूलेंट और वाटर कूलिंग सिस्टम लगा हुआ है ओवरफ्लो रिजर्वर के साथ। और ये इंजन लगभग इक्कीस सौ इंजन आरपीएम पर चलकर लगभग छियालीस एचपी की ताकत और लगभग एक सौ पिछहत्तर न्यूटन मीटर का टॉर्क पैदा कर देता है। और वही जरूरत पड़ने पर यह इंजन लगभग 21% तक का बैकअप टॉर्क भी लगा सकता है। गियर बॉक्स की बात करें तो किसान भाइयों, इस tractor में आपको reverse forward super subtle shift lever के साथ 24 गियर वाला mechanically operated combination of constant mesh gear box side shift gear lever के साथ 12 फॉरवर्ड और 12 रिवर्स गियर स्पीड वाला गियर बॉक्स मिलता है। वहीं इस गियर बॉक्स के गियर पैटर्न की बात करें तो इस गियर बॉक्स में आपको चार आगे के गियर की और चार पीछे के गियर की तीन तीन स्पीड मिलेगी, जिससे आप इस tractor को सामने और पीछे की तरफ लगभग 1.3 किलोमीटर प्रति घंटे से तो चौंतीस पॉइंट पाँच किलोमीटर प्रति घंटे तक की स्पीड तक चला सकते हैं। और वहीं क्लच की बात करें तो इस tractor में आपको पुश टाइप क्लच पेडल के साथ डुअल क्लच सिस्टम मिलता है, जिसमें आपको single dry friction plate diaphragm type two stage clutch plate unit मिलती है। Two stage clutch plate unit वही डुअल क्लच होता है जो क्लच पेडल से ही ऑपरेट होता है। क्लच पेडल को आधा दबाओगे तो tractor कंट्रोल होगा और पूरा दबाओगे तो पीटीओ और tractor दोनों रुक जाएगा। पीटीओ की बात करें तो किसान भाइयों, यह है इकतालीस एचपी की डुअल क्लच के साथ आने वाली 540 स्पीड की लाइफ और multi speed plus ground speed PTO, जो लगभग 1800 इंजन आरपीएम पर चलकर 540 आरपीएम की स्पीड से घूमती है। और वहीं मल्टी स्पीड पीटीओ की बात करें तो फॉरवर्ड में 12 स्पीड मिलती है 12 ही गियर के साथ, जिसमें आपको 48 आरपीएम से तो बानवे आरपीएम तक की स्पीड से आप इस पीटीओ को घुमा सकते हो। और वहीं पीछे की तरफ भी बारह ही गियर के साथ बारह स्पीड मिलती है, जिसमें आपको तिरपन आरपीएम से तो एक हज़ार आरपीएम तक की स्पीड से घुमा सकते हो। यही स्पीड आपको ग्राउंड स्पीड पीटीओ में भी मिल जाएगी।
हाइड्रोलिक की बात करें तो किसान भाइयों, ये है थ्री पॉइंट लिंकेज 2050 केजी की लिफ्टिंग कैपेसिटी वाली। कैटेगरी वन और टू की open centre live ADDC type single acting three point top link automatic draft and गहराई कंट्रोल वाली हाइड्रोलिक सिस्टम। बाकी आपको इस tractor में दो ऑक्सिलरी कंट्रोल वाल भी मिल जाते हैं रिवर्सिबल प्लाऊ और ट्रॉली वगैरह के लिए। ब्रेक की बात करें तो इस tractor में आपको mechanically operated push type brake pedal के साथ आइल में डूबे हुए max multi disc braking system मिल जाता है एडवांस ब्रेकिंग के लिए। और हैंड ब्रेक इस tractor में आपको pawl and ratchet arrangement type मिलता है। टायर और एक्सल की बात करें तो किसान भाइयों, इस tractor में आपको आगे मिलते हैं छह सोलह आठ पी आर के tyre, adjustable front heavy axle के साथ, और वहीं पीछे चौदह नौ अट्ठाईस बारह पी आर के टायर के साथ एपिसाइक्लिक टाइप हब रिडक्शन यूनिट वाला रियर ड्राइव एक्सल मिलता है हैवी चैम्बर के साथ। और इस tractor का वजन है लगभग इक्कीस सौ पचास किलो, लंबाई है लगभग ग्यारह फुट ग्यारह इंच, चौड़ाई है लगभग पाँच फुट दस इंच, ऊंचाई है लगभग आठ फुट तीन इंच साइलेंसर तक। व्हील बेस इस tractor में आपको डुअल एडजस्टमेंट के साथ मिलता है लगभग छह फुट चार इंच और दूसरा छह फुट आठ इंच, लगभग चार इंच तक आप व्हील बेस को बड़ा या छोटा कर सकते हो। और ग्राउंड क्लियरेंस है लगभग एक फुट पाँच इंच, अट्ठावन लीटर का डीजल टैंक है इस tractor का और लगभग दो से तो पाँच लीटर प्रति घंटे की एवरेज डीजल खपत है इस tractor की। ये इस बात पर निर्भर करता है कि आप tractor से क्या काम करवा रहे हैं और कहां पर चला रहे हैं। कीमत की बात करें तो लगभग साढ़े सात लाख में पड़ता है ये tractor मेरे यहाँ मध्य प्रदेश में। दो साल तक की वारंटी मिलती है इस tractor पर और चार सौ घंटे पर सर्विस इंटरवल है इस tractor का। अब आ रही है tractor tv वन के स्कोर की, तो massey ferguson dynasmart दो सौ छियालीस डी आई के टॉर्क को मिलते हैं सौ में से पंचानवे पॉइंट, पीटीओ पावर को मिलते हैं सौ में से सौ पॉइंट, लिफ्टिंग कैपेसिटी को मिलते हैं सौ में से सौ पॉइंट अगर आप दो हज़ार पचास केजी वाला मॉडल लेते हैं तो। वहीं ओवरऑल इस tractor को स्कोर मिलता है tractor tv वन से सौ में से संतानवे का। तो किसान भाइयों, इस tractor को tractor tv वन से स्कोर मिला है संतानवे का इस tractor की कैटेगरी की तुलना में। और किसान भाइयों, अब आप बोलोगे कि tractor में टॉर्क इतना कम है फिर इतना ज़्यादा स्कोर क्यों मिल रहा है, तो उसका कारण यह है कि ये काफ़ी फ्लेक्सिबल सा tractor है, ज़रूरत की चीज़ें लगभग सब कुछ मिल जाती है इस tractor में। व्हील बेस तक को आप चार इंच तक बड़ा या छोटा कर सकते हो, इस वजह से इतना स्कोर मिला है इस tractor को। और किसान भाइयों, ये नंबर हम आपकी सहूलियत के लिए निकालते हैं, ये कोई मापदंड नहीं है tractor को परखने का। नंबर हम हमारी निजी राय के आधार पर निकालते हैं ताकि आपको समझने में थोड़ी आसानी हो। वहीं किसान भाइयों, इस स्कोर को निकालने के लिए हमें बहुत मेहनत करना पड़ती है, बहुत सी चीज़ों को देखना पड़ता है, तब जाकर कहीं ये नंबर हम निकाल पाते हैं। तो किसान भाइयों, आप भी कमेंट करके बताएं कि पॉइंट या स्कोर वाला सिस्टम आपको कैसा लगा, कि आपको इससे कोई मदद मिली या फिर नहीं। बाकी वीडियो पसंद आई है तो लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करें, कोई कमी हो तो सुझाव दे। और अगर आप चैनल पर नए हैं तो tractor tv वन चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। खेतीबाड़ी की मशीनों के बारे में हमेशा अपडेट रहने के लिए धन्यवाद।